साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और जैसा कि आज आपका CSIR का एग्जाम था, आपने बहुत अच्छे से दिया होगा, बहुत अच्छा आपने एफर्ट किया होगा, अपनी पूरी जो कि आपका हो सकता है एफर्ट, उन सारी चीज़ों को आपने किया होगा। और यहाँ पर जब हम डिस्कस करने के लिए आए हैं आपके साथ, तो यहाँ पर जो मेरा उद्देश्य है वो ये नहीं है कि क्या क्वेश्चन आए थे, क्या कट ऑफ होने वाली है या क्या चीज़ें होंगी, क्योंकि उस चीज़ों का जो निर्णय होता है, जैसा कि आपको पता है कि किसी की बातों में आके हम कोई बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेते हैं। हम क्वेश्चन पेपर को जब देखेंगे उसके लिए भी हमारे पास समय अवेलेबल है, तो जब क्वेश्चन पेपर हमें वाकई में दिखेगा, हम उसको एनालिसिस करेंगे, उसके बाद हम फिर डिसाइड करेंगे कि क्या लेवल था और किस तरीके की कट ऑफ होने वाली है। बाकी आपके लेवल पर भी जो है वो आप बहुत ज़्यादा CSIR के बारे में सोचने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि जो होना था वो हो गया, चाहे वो अच्छा हुआ है या बुरा हुआ है, वो भी आपको 10-15 दिन में जो होगा वो आपको समझ में आ जाएगा। बस मोटा-मोटा जो मुझे समझ में आया है, जो कि आपका जो अभी मैंने पोल क्रिएट किया था, ओवरऑल जो पेपर था वो आपका मॉडरेट लेवल का पेपर था। जैसा कि शिफ्ट 1 या शिफ्ट 2 में जिस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किसी एक शिफ्ट का पेपर लिटिल बिट हाई हो जाता है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखी गई हैं। बट अभी मैं उस पर कुछ भी नहीं कहूँगा। वो चीज़ें जब आपका कह सकते हैं कि जब आपकी फाइनल क्वेश्चन पेपर मेरे आँख के सामने आएगा, तब मैं उसके बारे में बेटर कह पाऊँगा। बाकी यहाँ पर जो अभी आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है वो आपका ये है कि अब इसके बाद क्या करना है। CSIR तो आपका हो गया, अब इसके बाद हमारी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, क्या अप्रोच होना चाहिए। तो जैसा कि आपका इसके बाद जो मुझे लगता है कि जो आपका सबसे ज़बरदस्त जो आपका एग्ज़ाम है, जिसके बेसिस पे आप बहुत अच्छा PhD में इनरोलमेंट ले सकते हैं, उसका जो सबसे बढ़िया तरीका है वो आपका DBT JRF है, जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम है, जो कि मोस्ट प्रोबेबली ये आपका अप्रैल में जो होता है ये आपका एग्जाम कंडक्ट होता है। मार्च में इसके आपके फॉर्म आ जाते हैं। और मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ बेटा, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास 3 कैटेगरी होंगी स्टूडेंट की, या तो आप बिगिनर्स होंगे जो आपने शुरुआत कर रहे होंगे, और या आप रिपीटर्स होंगे। दो ही कैटेगरी हो सकती है। रिपीटर्स वालों के लिए तो मैं यही कहूँगा कि अगर आप CSIR level तक ने आपने बहुत अच्छा एफर्ट किया है, अब रिजल्ट चाहे कुछ भी होता है, तो आप एक अच्छे ट्रैक पर हैं। अगर आपने शिद्दत के साथ यहाँ पे पढ़ाई करके अपना पेपर दिया और मेरे चैनल को फॉलो किया है, तो हमने यहाँ पे ये भी सिद्ध करके दिखाया, जिस तरीके से बच्चों के फीडबैक मिले कि बहुत क्वेश्चंस जो थे वो इस प्लेटफॉर्म से पढ़ाए हुए या जो भी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ उसी के आसपास आपको देखने को मिले। ठीक है, तो आपको 2 महीने और पेशेंस रखना होगा, क्योंकि आपने इतनी मेहनत की है। तो एक अपॉर्चुनिटी जो आपके लिए बढ़िया हो सकता है वो आपका DBT JRF हो सकता है, जहां तक आपको पेशेंस बना के रखना होगा और अपनी पढ़ाई करनी होगी। दूसरे जो बच्चे हमारे बिगिनर्स हैं, जो अभी से JRF या MSc अपीयरिंग में है, या अभी से ही मान लीजिए कि वो MSc लास्ट ईयर था, अब वो अपनी तैयारी करना चाहते हैं, तो एक चीज़ जो मैं कहता हूँ कि अगर आप बहुत ही मतलब स्मार्ट स्टडी के तौर पे करके अगर आप किसी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, बहुत ही अपने कम समय में ज़्यादा आउटपुट ला सकते हैं, वो आपके दो एग्ज़ाम हैं। एक आपका DBT JRF है और एक आपका आईसीएमआर JRF है। और पर्टिकुलर इस प्लेटफॉर्म यानी कि मेरे प्लेटफॉर्म को फॉलो करके आप देख सकते हैं कि जब से मैंने इस चैनल को क्रिएट किया है, वहाँ से DBT JRF के कितने सिलेक्शन हुए हैं। आईसीएमआर JRF में तो बहुत ही मतलब समझ लीजिए गर्दा उड़ा के रखा हुआ है। तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो इस चैनल के माध्यम से आपको पता है कि वो चीज़ें बहुत ही एक्यूरेट होती है। तो आप हमारे साथ उन तैयारियों को कर सकते हैं और उसकी ऑब्वियस सी बात है कि सिलेक्शन उन्हीं का होता है कि जो सही टाइम पर सही डिसीजन लेते हैं और अपनी पढ़ाई करते हैं, राइट। क्योंकि अभी पूरी दुनिया क्या होगी, वो आपके CSIR में बिजी होगी, ठीक है, कि इसमें क्या कट ऑफ आएगी, क्या क्वेश्चन आए थे, ठीक है। 3-4 दिन बच्चों के इसी में निकल जाएंगे, फिर उसके बाद आंसर की आएगी, उसको चेक करेंगे, कट ऑफ सोचेंगे, मतलब ऐसे करते करते आप अपने एक महीने निकाल देंगे। तो मेरा आपसे कहने का मतलब है कि जो होना होगा वो फाइनली अगर आपका होना होगा, आपने बेटर किया होगा तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो उस पर माथापच्ची मत करिए। 1-2 दिन अगर आपने बहुत ज़्यादा तैयारी की है तो 1-2 दिन का आप ब्रेक ले लीजिए, ठीक है। अपने आप को थोड़ा-सा रिलैक्स कर लीजिए और उसके बाद वापस से आप अपनी तैयारी में लग जाइए और अपने जो नेक्स्ट एग्जाम है आपका DBT JRF पर आप क्या करिए, अपने आप को फोकस कर लीजिए। बाकी अगर मैं इसके बारे में आपको और बताना चाहूँ तो जैसा कि अगर आप इसमें कंटेंट कहाँ से लाएंगे, क्या आपको पढ़ना होगा, तो उसके लिए हमारे चैनल पे ऑलरेडी मैंने लास्ट ईयर में एक मेरी प्लेलिस्ट थी जिसमें मैंने लक्ष्य DBT JRF 2023 किया था। उसको मैंने काफ़ी दिन पहले ही, लगभग एक महीने पहले ही मैंने इसको अपडेट करके लक्ष्य DBT JRF 2024 कर दिया है। और यहाँ पे आप सारे वीडियोस, लगभग 108 वीडियोस आज की डेट में इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं। और जो भी बच्चों ने इन कंटेंट को फॉलो करके गए वो मतलब आप समझ सकते हैं कि आपका दिल खुश हो जाएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और DBT JRF की एक खासियत होती है कि यहाँ पे आपको लगभग, बहुत ज़्यादा तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन 5 से 6 क्वेश्चन जो होते हैं वो आपको रिपीट होते हुए दिख जाएंगे अगर आप इनका PYQ सॉल्व करके जाएंगे। तो वो चीज़ें हमने यहाँ पे कवर कर रखी है। और किसी भी बड़े एग्जाम में 5-6 क्वेश्चन की क्या वैल्यू होती है वो आप उस व्यक्ति से समझ सकते हैं जिसका 1-2 क्वेश्चन या 1-2 नंबर से सिलेक्शन रुकता है। तो कंटेंट अवेलेबल है। हालांकि इसके बाद हमने ICMR की तैयारी कराई, ठीक है। और मेरे एक भी वीडियोस जो हैं वो आप किसी से भी, आप अपने सीन जो भी हमारे ग्रुप में बच्चे जुड़े हुए हैं आप उनसे भी, भी कोई यहाँ पे रोक टोक नहीं है। अगर आपको नहीं बिलीव है तो आप वहाँ पे मैसेज करके भी पूछ सकते हैं कि किस तरीके के शानदार कंटेंट है। इवन CSIR का भी हमने प्लेलिस्ट स्टार्ट किया जहाँ पे हमने केवल PYQs को डिस्कस किया और आज बच्चे जो पेपर देकर आए हैं वो लोग का यही रिस्पॉन्स है कि सर मतलब जितना आपने पढ़ाया बहुत सॉलिड था, वहाँ से क्वेश्चंस बने हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट कंटेंट है। उसके बाद हमने आईसीएमआर में भी बहुत सारे टॉपिक को ऐड किए और सीएसआईआर को ऐड किए। तो अगर आप अपना सिलेक्शन अच्छे से चाहते हैं तो अभी से जुट जाइए, ठीक है। न्यू ईयर आने वाला है, नए साल में नई प्रतिज्ञा करिए कि हम लक्ष्य DBT jrf 2024 को अचीव करके रहेंगे, अपने चीज़ों को बेटर करके रहेंगे। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यार ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, कुछ नहीं करना है। जब तुम्हारा दिल करे तब तुम इस वीडियो को देखो, अपनी तैयारी करो। लक्ष्य DBT jrf का हमारा एक लक्ष्य पीजी जेआरएफ नाम का हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पे तुम मुझसे संवाद कर सकते हो, अपनी बातें रख सकते हो। कोई चीज़ नहीं समझ में आएगा तो उसका मिल के उपचार किया जाएगा, लेकिन खुल के सामने आना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। बाकी अगर आपको और ज़्यादा बिलीव यहाँ पे देखना हो तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमारा रिजल्ट भी आप इस चैनल पे अवेलेबल है, जो कि हमने एक वीडियो डाल के रखा है, उसको भी अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, जहाँ पे हमारे DBT jrf के कम से कम नहीं तो मैं कहूँगा कि यहाँ पे 13 से 14 स्टूडेंट जो थे वो हमारे सेलेक्ट हुए थे, इस प्लेटफॉर्म से सेलेक्ट हुए थे, जिनका नाम यहाँ पे कुछ आपको इस थंबनेल में देखने को मिल रहा है। बाकी इस पूरे वीडियो में हमने 16 मिनट का ये आपका वीडियो है, जहाँ पे हमने सबके रिस्पॉन्स को मैंने वहाँ पे लगाया हुआ था। तो बहुत शानदार यहाँ पे हमारा DBT jrf 2023 का रिजल्ट आया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि लक्ष्य DBT jrf 2024 में जो अगला रिजल्ट होगा वो आपका होगा, बट आपको केवल और केवल मेरे अनुसार यहाँ पे आपको तैयारी करनी होगी। और एक बात और मैं अभी कहूँगा आपको कि अभी आपका आईसीएमआर जेआरएफ का जो अभी आपका रिजल्ट आया है उसमें भी अभी चूंकि ऑब्वियस सी बात है कि ये रिजल्ट आने में बहुत टाइम लग गया, हालांकि इतना लंबा गैप आईसीएमआर करता नहीं था। जुलाई से पेपर था जो कि साल के अंत में जाके रिजल्ट आया है। तो अभी इसके रिगार्डिंग बच्चे भी भूल चुके थे कि ये भी कोई हमारा एग्जाम हुआ था। तो धीरे-धीरे बच्चे रिप्लाई कर रहे हैं, बच्चे रिजल्ट्स को देख रहे हैं और मान के चलिए यहाँ पर भी हमारा एक बहुत बढ़िया सिलेक्शन हुआ है, जिसका इस तरीके का वीडियो मैं आपको वीकेंड पे आपको अवेलेबल कराऊंगा, ताकि सारे बच्चों से मेरी बातचीत हो जाए, ठीक है, कि जो एक्चुअल में हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़े थे और जो वाकई में अपने रिजल्ट को इस चैनल को डेडिकेट करना चाहते हैं, उसके रिगार्डिंग भी <coughs> हम एक सेपरेट वीडियो करेंगे, जहां पे अभी मैं आपको मोटे तौर पे बता रहा हूं कि बहुत शानदार रिजल्ट आया है। बहुत कम बच्चे आईसीएमआर जेआरएफ में क्वालिफाई होते हैं, उसमें चुनिंदा स्टूडेंट्स में हमारे प्लेटफॉर्म के बच्चे भी शामिल हैं, जो मेरे लिए भी एक बहुत ही गर्व का विषय है, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे किस तरीके की कहानी होने वाली है। तो मेरा फोकस सिर्फ आपको ये कराने का है कि जो हुआ सो हुआ, उसको भूलकर अब आप नए तैयारी की तरफ आगे बढ़ जाइए। और बहुत ही एक्यूरेट एग्जाम होता है, कोई इसमें 3-5 नहीं होता है, लगभग 500 सीटें अवेलेबल होती हैं DBT jrf में हर चीज़ का इसका एक वीडियो भी पड़ा है कि क्या इसका पैटर्न है, किस तरीके की यहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं, वो चीज़ें हमने ऑलरेडी कवर करके रखी है। डिसेंट एग्जाम है, एनटीए कंडक्ट कराता है और टाइम से आपका एग्जाम हो जाता है, मई जून के आसपास आपका रिजल्ट आ जाता है। और श्योर शॉट होने का मतलब ये भी है कि चूंकि इसी बीच में आपका एक एमएससी एंट्रेंस का एग्जाम होता है जिसको हम प्यार से गैट भी बोलते हैं, तो गवर्नमेंट को एमएससी में बच्चों को एंट्रेंस लेना होता है बायोटेक्नोलॉजी कोर्स में, तो इसी वजह से DBT jrf का भी एग्जाम इसी के साथ मर्ज करके वो साथ में करा देते हैं। तो ये मान के चलिए कि आपका मार्च में नोटिफिकेशन आ जाएगा और अप्रैल में आपका एग्जाम होगा। बाकी एक चीज मैं आपको और भी बता दूं, मेरे साथ आप डिस्कस करिए, कोई चीजें नहीं आती उसको समझिए, और मैं उन चीजों में बिलीव नहीं करता हूं कि मैं उन्हीं चीजों को दोबारा से आपको पढ़ाना स्टार्ट करूं, क्योंकि ऑलरेडी जो चीजें मेरे चैनल पे कवर हो चुकी हैं और वो चीजें सॉलिड है, तो मैं उसको दोबारा बनाने में बिलीव नहीं करता हूँ। हाँ, उन चीजों की अगर कुछ इंप्रूवमेंट मुझे लगेगा तो ही मैं आगे चीजें स्टार्ट करूंगा। हालांकि कुछ चीजें दिमाग में है जो मैं इस लक्ष्य DBT jrf 2024 की प्लेलिस्ट में या एक सेपरेट प्लेलिस्ट कर लेंगे उसको मैं वहां पे ऐड करता रहूंगा। लेकिन आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप ये मत कहिएगा कि सर वीडियो नहीं आ रहे हैं, ये नहीं, क्योंकि, क्योंकि हो सकता है कि मैं कुछ दिन का गैप हो जाए, बट फिर भी इस कंटेंट में आपको इतने सारे वीडियोस अवेलेबल हैं कि अगर आप इसकी तैयारी करते हैं तो आपको अच्छा खासा आपके पास कंटेंट अवेलेबल है। ठीक है, तो ये सब कहने के समय नहीं है, आप अच्छे से तैयारी करिए, एक सेपरेट रफ निकाल लीजिए, अपनी नोटबुक निकाल लीजिए, नोटबुक बना लीजिए जिसमें बड़ा सा लिख लीजिए लक्ष्य DBT jrf 2024, और इस पी-, इस प्लेलिस्ट को अच्छे से देखते जाइए, जो भी क्वेश्चंस बताए हैं, जो भी तरीका बताया है, उन सारी चीजों को फॉलो करिए। यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। अब एक बात मैं आपके साथ और साझा करना चाहूंगा, एक और आपका नोटिफिकेशन आया था जिसमें हम DBT bit P के रिगार्डिंग भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है। ये भी आपका एक DBT जो संस्था है वो एग्जाम कंडक्ट कराती है। आप बायोटेक के बैकग्राउंड के स्टूडेंट हैं तो आप इसमें ट्रेनिंग के लिए एलिजिबल होते हैं, 6 मंथ या 4 मंथ आपको कुछ स्टाइपेंड भी मिलते हैं। तो ये एग्जाम भी मेरे हिसाब से अगर आप बायोटेक बैकग्राउंड के स्टूडेंट हैं और ख़ास तौर से अगर आप DBT jrf को टारगेट कर रहे हैं तो ये बहुत महंगा फॉर्म नहीं है, लगभग 900 रुपए का फॉर्म है। अगर आप इसको अफोर्ड कर सकते हैं मेरे हिसाब से तो इस फॉर्म को जरूर भरिएगा, क्योंकि अभी यहाँ पर इसकी जो लास्ट डेट है बेटा वो अभी 31 है, यानी कि अभी आपके पास 4 दिन का समय है। तो मेरे हिसाब से इस फॉर्म को जरूर भरिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा कि जैसा मेरा 2-4 बातें मेरी बहुत ही सीधा और सटीक रहती है कि जो चीज़ें आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में सीखते हैं, इवन जो चीज़ें आज आपने CSIR के एग्जाम में बैठ कर सीखा होगा ना, वो आप घर पे मॉक टेस्ट देकर नहीं सीख सकते हो। तो इससे क्या होगा कि आपका जो ये एग्जाम है बेटा, ये आपका 21 जनवरी को शेड्यूल है, जिससे क्या होगा कि आप उसके फ्लो में बने रहेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप इस एग्जाम को जरूर दीजिए, क्योंकि जब इसके बाद आपका फेब में आपका मोस्ट प्रोबेबली आपका गेट का भी एग्जाम होगा और आपने फॉर्म भरा होगा, तो आप एक लगातार आप एग्जाम के सिनेरियो में बने रहेंगे और जिससे क्या होगा कि आप वहाँ पे अपनी गलतियों से भी सीखेंगे। और चूंकि एक चीज़ और भी हमेशा याद रखिएगा कि आपके जो जो भी आपके शत्रु हों या जो भी आपके जि-, जो जिस चीज़ों पर आपका टारगेट है उनकी क्या एक्टिविटी हो रही है उन पे आपको नजर रखना चाहिए। इसी वजह से DBT अगर आपका एग्जाम कंडक्ट करा रहा है, मोर और लेस हमने इसका लास्ट का पीवाईक्यूज भी आपको मिल जाएगा, बिटपी का क्वेश्चन पेपर मैंने अपने चैनल पे डिस्कस किया हुआ है, तो लगभग आसपास आपके क्वेश्चंस मिल जाते हैं जो कि आपके DBT JRF में भी बन सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आप इस क्वेश्चन पेपर को, सॉरी, इस एप्लीकेशन फॉर्म को जरूर फिल करिएगा। और एक मैं आपको रिस्क लेने के लिए और भी कहूंगा, अगर आप बाई the way, अगर आप चूंकि ये फॉर्म जो है वो एक्सक्लूसिवली जो है वो आपके बायोटेक बैकग्राउंड स्टूडेंट्स के लिए है, बट अगर आप बायोटेक बैकग्राउंड से नहीं है, जो कि मेरा ऐसा मानना रहता है कभी-कभी एग्जामिनेशन जो एजेंसियां कराती हैं वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मोस्टली जो होता है वो अब लास्ट मोमेंट पर ही होता है, ठीक है। मतलब जब आप क्वालिफाई करते हैं तब की तब देखते हुए आप इनको पैसे दे रहे हैं तो एग्जामिनेशन लेने में इनको कोई समस्या नहीं होती है। तो मेरे हिसाब से अगर आप इच्छुक हैं और मेरी बात से अगर आप सहमत हैं और अगर आपके पास केवल एक बाधा बनती है कि आप बायोटेक आपकी एमएससी नहीं है, तब भी आप इस फॉर्म को भरने का रिस्क लीजिए। अगर आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होता है तो कोई बात नहीं यार, विद्या के लिए या पढ़ाई के लिए हजार बारह सौ रुपए नहीं देखना चाहिए, ठीक है, जिससे आपका कैरियर बनने वाला है, ठीक है। तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि अगर आप बायोटेक के बैकग्राउंड के नहीं हैं तो भी मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस फॉर्म को जरूर भरिए और 21 तारीख को इस एग्जाम में जरूर अपीयर होइए। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गई होगी कि हमारी क्या अप्रोच रहने वाली है। नई प्लेलिस्ट मैं स्टार्ट करूंगा, बहुत सारी चीजें मेरे दिमाग में है, जो कुछ चीजें रह गई हैं उनको हम आगे करेंगे। बाकी आपकी भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप जो भी चीज़ें मेरे एक हर एक वीडियो में मैंने बोला है कि क्या-क्या तरीका करके आपको तैयारी करनी है, उन सब चीज़ों को आप ज़रूर करिएगा। बाकी रिजल्ट आपके सामने है, DBT JRF के बारे में तो मैंने आपको ब्रीफ ही कर दिया, आईसीएमआर JRF हो गया और बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो आप देख सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट है, केवल और केवल आपको पढ़ाई करनी है। दिन रात सुबह शाम जब मन करे तब आप इन वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इन चीज़ों का भरपूर लाभ उठाइए और अच्छे से तैयारी करिए। जो हुआ सो हुआ, अब अपना नेक्स्ट टारगेट जो है वो आप DBT JRF 2024 के रिगार्डिंग जो है वो अब आप अपनी कमर कस लीजिए। यही चीज मुझे आपके साथ साझा करना था। आशा है कि ये चीजें आपको समझ में आई होंगी, मेरी जो मैं आपको इंगित कराना चाहता था वो बातें आपने समझी होंगी और अपनी तैयारी में वापस से आप जुड़ जाएंगे, उठ खड़े होंगे, क्योंकि अभी जो घाव लगा हुआ है, क्योंकि आज आपका आईसीएमआर का भी रिजल्ट आया है, ठीक है, हो सकता है आपकी आईसीएमआर में बात बन रही होगी, वो भी घाव ताजा है। और CSIR में भी अगर आपने आज पेपर में जो भी अगर आपको 19-20 लगा होगा वो भी आपका ताज़ा-ताज़ा मामला है। तो इन्हीं चीज़ों पर ही आप अच्छे से तैयारी करिए, घाव ताज़ा है और उस पे ही लग जाइए, अपने जुनून के साथ लग जाइए, ठीक है, एकदम।
फुल एनर्जेटिक मोड में रहिए, ठीक है। दो ढाई महीने की बात है, कब गुजर जाएगा पता नहीं चलेगा। तो कंटेंट बहुत शानदार है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अभी पूरी दुनिया CSIR में बिजी है, उसके कट ऑफ में बिजी रहेगी, उसके सोल्यूशन में बिजी रहेगी। लेकिन होशियार आदमी वही होगा कि जो अभी से इसी क्षण से DBT JRF की तैयारी करना स्टार्ट कर देगा। तो ये मेरी बात को याद रखिएगा और कहीं पर अगर आपको कोई समस्या आती है तो उसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा, मेक श्योर कीजिए कि आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर रखा है। और किसी भी तरीके की अगर आपको कोई भी वार्तालाप करनी है, किसी भी तरीके कोई भी अगर आप सजेशन चाहते हैं, कोई आपको कुछ भी एक्स वाई जेड अगर आपको जानना है, समझना है, बूझना है, तो बेहिचक होकर आप वहाँ पे मैसेज करिए, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई करूँगा। बाकी इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.